ह्लो गयूं Über lawn । हelो ईशडो दोस्तों नमस्ते का सब अब साभ मेरे दाम में मनः आपतिर आप दर आप दंदते की वीडियो और इस वीडियो नेर बात करने बाले हैं आईटी दीस के बाडे हैं यहाँ पर दुस्तो मैं रेटंगुलर यूस कर रहा हूं जो आइकन को चलते हैं सिनिसिते पहले मैं आपको यह पर अबवाउट फोन में जाके दिखना हो चाहँंगा तो यहाँ पर जो एंडड़ वर्सने आपको अब्रेट वर्सन्टेन मिल जाता हैं फेबरेड टुटिवरी का सिगुर्टी पैच अब रेट है जो करनेल है जो शामी का जो स्टॉक करनेल है एपिशेल जो ASP साइट है उसके अंदर अभी लिस्ट अभी भी फिलाण नहीं है वाइट बात करने लिए वाइफाई के दो वाइफाई यहापर फाड रवाकिंड करनेशन के आदर है एडवांस रिबूट का option यहाँ पर मिल जाती है as well दोस्तों आप आपको screen recording का भी option मिल जाती है long press to power button for touch के लिए आप यूज कर सकतो यहाँ पर cursor control swipe volume button आप volume की साथ answer कर सकतो calls को volume button के साथ phone का unlock कर पाओगे playback control का option मिलते है navigation bar को दोस्तों आप यहाँ से changes कर पाओगे navigation bar का आपको यहाँ पर option मिल जाती है और decent के अंदर दोस्तों स्रिफ एक option दिखाई यहाँ आप दोस्तों कुईक पूल डाउन को tap to sleep brightness control icon की बात करूँ तो logo लागा सकतो 4G icon को शो कर सकतो वाइल्टी icon को शो कर सकतो रोमीन को शो कर सकतो बैटरी icon जैसके में यहाँ पर अपको dot मिल जाते हैं चाहो तो यहाँ सब changes भी कर पाओगे दोस्तों इस तरह से कुछ change भी कर पाओगे जो की देखने में काफी ज़्यादा अच्छा लगता है यहाँ आप आपको battery bar भी मिल जाते है कुछ इस तरह से देख पाओगे उपर आपको battery bar और अगर आप battery bar को battery bar का जो dpi है उसे भी change कर पाओगे colorful भी कर पाओगे बहुत सारी चीज से पर network activity आपको यहाँ पर मिल जाती है और carrier level को आप यहाँ से changes कर पाओगे नोटिफिकेशन के दोस्तों यहाँ पर आपको टिकर मिल जाते है lock screen के बाद करूँ lock icon double tap to sleep battery info music visualizer media cover art का option मिलते है अपने lock screen के अंदर अगर ने बात कुड़िया फिंगर पिंट सेंसर बहुत ज्यादा फास्ट है बाई सब देखिए फिंगर फिंट सेंसर जो lock screen है बहुत ज़्यादा प्यारा है जो font है काफी ज़्यादा प्यारा लगा है मुझे और यह पर lock screen के दोस्तों फिंगर पिंट ऑर्थनिकेशन भाइबेशन पावर मेनू आइट सेंटर बार का भी ऑप्शन मिल जाती है जो ही काफी ज़्यादा है वेधर के अंदर दोस्तों वेधर का उप्शन है थीम यहाद पर में रेड यूस कर रहा हूँ आप चाहो तो इसमें से कोई भी कालर की उसकर सकतो उसके बाद दोस्ति आप आइकॉन पैक को चेंज कर पाऊगे आइकॉन शेप को हाँगे फॉन्ट में इस फान्कि उसकर हो बहुत दगना फॉंट है बहुत दा अच्छा लगता है और यहां पर दोस्तों आप डेटिकेट डार्क मोट को भी अपलाई कर पाऊगे और बहुत सारी मोट आपको अलग-अलग मिल जाती है डार्क मोट के लिए अलग सरीन से और जो लाइट थीम है जो लाइट थीम और डा कस्टमेशन भरपूर है अधार UI2X के अंदर system UI tuner मिलती है शो रोटेशन शाजेशन अलग-अलग चीज़ है दोस्तों शो CPU info, AOD on charging, always on display का अप्शन है अनिमेशन, system behavior, system extension अपको यहापर मिलती है और यह यह कस्टमेशन के अंदर थीम के अंदर more color और automatic का अप्शन मिल जाती अप्शन का अप्शन अपको मिलती है यह तो गई दोस्तों कस्टमेशन का बात सभी option जो जो कस्टमेशन के अंदर है ASP extra के अंदर मैं आपको यह आपर बता दिया मेन बात कतती है अगर आपके रोम के ऊपर बहुत जा कस्टमेशन होती है दोस्तों तो बैटरी लाइब और अपस्तों का अप्शिया उश्चा है बहुत ही अच्छ है मיडं Cosmm ूवई 11 में ठ्रॉप के अंदर मैंने Android 10 का स्ट्रॉप अंड्र yapıyor है अंडर न्एन का स्ट्रॉप रोम को ट्रॉप की अपर नहीं है यह यह तो क्ने नितरी यह च्छों उदीय दरिशा के अधर इसका आपको option मिलेगा, tap to wake up, pocket direction का option मिलेगा, dashbox condition, dashbox action का आपको option मिल जाएगा और system के अंदर दोस्तो, sorry sound के अंदर आपको touch vibration, touch sound का option मिलती है और यहाँ पर आपको fingerprint sensor का option मिल जाती है, जो जासके ने बताया था, fingerprint sensor काफी ज्यादा faster पार, जो face unlock ही हो आपको यहाँ पर फिलाल नहीं मिलता है उसके बाद Xiaomi part के अगर बात करूँ तो यहाँ पर hard pick, feedback, display का option मिलता है, थानमाल के लिए आपको balance, performance, battery, gaming, extreme battery का option मिल जाती है आपको यहाँ पर option दिया जाता है, और यहाँ पर दोस्तो में on-skin gestures को भी यूज कर रहा हूँ, अगर आप चाहो तो दोस्तो थ्री बटन gesture को यूज कर सकतो और टू बटन gesture को भी यूज कर सकतो पर मुझे पर दोस्तो पसंद दोस्तो यह जो दो option इसे एनेवल कर देना, अगर आप power menu यह से दोबर टैप करोगे देखिए तो यह जो camera ओपन हो जाएगा, जो काफी handly feature आप कह सकतो और swipe to screenshot का भी option है, अगर आप 3 fingers के साथ यहाँ पर swipe करते हो तो automatically screenshot क्लिक कर लेगा, जो काफी अच्छी बात मुझे यहाँ पर लगी है, उसके बाद दोस्तो यहाँ इस तरह सबको मिलेगा, यह जो रहो में अभी भी तुस्तो प्योरली ओपिशल नहीं हुआ है, फिड भी काफी अच्छा है, डेली डाइबर के लिए काफी अच्छा है, अगर बात दोस्तो यहाँ पर camera की तुस्तो गूगल camera यहाँ पर आपको default camera जो मिलता है जो यहाँ पर आपको portrait mode, video recording के अंदर 60fps का भी support मिलता है, फुल एजी 60fps और जो Google camera है दोस्तो ओ भी आपर working condition के अंदर है, पर जो normal stock Google camera आपको मिलता है दोस्तो वो काम नहीं कर रहे है, पर Google camera गो यहाँ पर working condition के अंदर है, और camera तो यहाँ पर बात करो दोस्तो यहाँ पर आपको लेवल SP ROM जो है दोस्तो बहुत जदा fast है, बहुत जदा responsive है, बहुत जदा तकड़ा आपको यहाँ पर मिलती है, उसे सा दोस्तो यहाँ पर option दिया गया है, James DSPA जो option है में ले दोस्तो काम करता है, आपका speaker के उपर, headset के उपर, Bluetooth speaker के उपर, यहाँ से दोस्तो आप चाहो तो master switch का option है दोस्तो बेस को enable कर सकतो हो, और यहाँ पर mix it, equalizer आपको मिलती है, इसे enable करने के बाद दोस्तो यहाँ से आप changes कर पाऊगे, मतलब जो dolby का है, दोस्तो काम है, जो viper for android का काम है, वही आप काम कर सकतो है, वाइपर का ही एक module है, आप कह सकतो, और बहुत ही बढ़िया काम करती स्टीडियो, वींडियर का option है, बहुत सरी चीज़े जो कि आपको खुछ से ट्रेगर के देखना चाहिए, अगर बात रही है और यहाँ पर गूगल प्ले है, वही काम कर रहा है, को भी परिशन के बात नहीं है, इन डिफाल दोस्तो को music player आपको मिलती है, काफी अच्छी music player है, इसा भी उस करके देख सकतो, अगर आप ऑनलाइन गाना नहीं सुनते हो, तो, और बात के यहाँ पर status bar की, तो status bar कुछ इसर से मिलते है, मैं यहाँ पर दोस्तो कुछ changes किया हूँ, और यहाँ पर Wi-Fi काम का रहा है, Bluetooth काम का रहा है, यहाँ पर वाल्टी भी काम कार रहा है दोस्तो, और लोकेशन काम कार रहा है, होर्सपर काम कार रहा है, डिकरे डार्क मोड भी मिल जाती है, जो कि फस्क लक संग पर ते रेड और ब्लक के अंदर बहुत अतुखर लगती है, इसकीन डेकरडिंग है दोस्तो, उसके अंदर इंटरनल साउंड डेकरडिंग का option आप जो कि Mi का A2 device के अंदर हमने install किया है, जो कि बहुत ही प्यारा ROM है, और इसका जो पहुमें से जो बैटरी लाइब है दोस्तो, ओबराल जो फिचा रे रॉम प्मेट करता है, बहुत साधे कस्टमेशन के साथ आता है, और सिब एक ही परबलम मेंने फेस्किया है दोस्तो, बाकि इस रॉम के अंदर कोई परेशन के बात नहीं है, इस रॉम का बे फिकर ट्रै करके देख सकतो, आशा करो दोस्ते वीडियो पसने होगा, सब्सक्राइब करके गंडी बाटन को दबा देजिएगा, मिलते है नेक्स वीरो के अंदर, थैंक्यू वेरी माच